Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आज के लेक्चर में हम आपके लिए लेकर के आए हैं कुछ बढ़िया सी शॉर्ट ट्रिक, जिसमें हम सबसे पहले एपी यानी कि ARITHMATIC PROGRESSION की कुछ बेहतरीन shorttricks को देखेंगे। इसके पहले मैंने ARITHMATIC PROGRESSION की शॉर्ट ट्रिक के ऊपर शायद एक लेक्चर और आपको बना दिया है, तो चलते हैं आज दूसरे लेक्चर की ओर और देखेंगे ARITHMATIC PROGRESSION पर शॉर्ट ट्रिक। तो सबसे पहली शॉर्ट ट्रिक मैंने आपको बताया था कि अगर आप किसी ARITHMATIC PROGRESSION की सीरीज़ आपको दी गई है, अगर एस एन की फॉर्म में दी होती है, जनरली वो होती है कितनी, A N square plus B N, इस तरीके से दिया हुआ करती है। ये क्या होते हैं, इसके nth टर्म का सम होता है, यानी एनवे पदों का योग होता है। तो एनवे पदों के योग से, ओके, मतलब ये कह लीजिए आपके पास योग श्रेणी है, इंग्लिश में इसको बोल सकते हैं क्या, इसको आप बोल सकते हैं सम सीरीज है, ओके, सम सीरीज। तो अगर आपको यहाँ से टर्म सीरीज बनानी है, ओके, एनवा पद निकालना है, तो मैंने आपको क्या ट्रिक बताई थी, मैंने आपको ट्रिक बताई थी जो ए का गुणांक है एन स्क्वायर, एन का टू नीचे ले आइए तो टू एन इंटू ए और प्लस का कितना हो जाएगा b minus a multiply by one, कुछ नहीं करना आपको, मल्टीप्लाई बाई वन मतलब कि बी माइनस ए ही होगा। तो इसलिए एनवा पद कितना होता है, एनवा पद होता है two n multiply by a plus b minus a. एक एग्जाम्पल देख लेते हैं कि अगर मान लीजिए आपके पास में कोई श्रेणी है एस एन इक्वल टू आपके पास में मान लीजिए five n square plus two n है, तो इस श्रेणी का एनवा पद क्या होगा, एनवा पद होगा फाइव इंटू टू, टू नीचे आ जाएगा तो कितना हो गया टेन एन, ओके, और प्लस फाइव माइनस टू यानी कि आंसर कितना हो जाएगा टेन एन प्लस थ्री। ये आ गया इस श्रेणी का कौन सा पद, एनवा पद। अब आप इस रिजल्ट का इस्तेमाल करके आप दूसरा, तीसरा, चौथा, दसवां कोई भी पद आप यहाँ से निकाल सकते हैं। तो ये हो गया कौन सा आपकी सीरीज का nth टर्म। तो एक तो ट्रिक मैंने आपको ये बता दी। अब आइए हम दूसरी ट्रिक की तरफ चलते हैं। दूसरी ट्रिक क्या है, दूसरी ट्रिक ये है कि आपकी के पास की यदि कोई भी श्रेणी दी गई है आप उसको देखते ही उसका सर्वांतर बता देंगे। जैसे एग्जाम्पल के लिए s इक्वल टू आपको दी गई है five n square plus six और आपको बताना है इसका सर्वांतर d कितना है। ओके, तो क्या करना पड़ेगा आपको, इस फाइव का जस्ट डबल कर दीजिए, मतलब टू इंटू फाइव कर दीजिए, मतलब एन स्क्वायर के गुणांक का डबल। तो ट्रिक बना लीजिए, जो कॉमन डिफरेंस होता है that is equal to two times, okay, coefficient of n square, coefficient of n square. तो ये जो एन स्क्वायर है, एन स्क्वायर के कोफिशिएंट को क्या कर दो, जस्ट डबल कर दो, तो d is equal to two multiply by five, answer कितना आ जाएगा टेन। तो ये आपकी शॉर्ट ट्रिक आ गई डायरेक्टली कॉमन डिफरेंस निकालने की। जैसे आपके पास कोई ट्रिक, कोई आपके पास एपी है, suppose, uh, suppose three root three n square plus six, यहाँ पे हालाँकि एन भी आएगा, मैं आपको बता दूँ सिक्स एन, ये आपके पास में, आपके पास में कोई आपको एपी दी गई है, ये क्या दी गई है, एपी दी गई है, आपको बोला गया इसका कॉमन डिफरेंस, कुछ नहीं करना है, इसको डबल कर देना है, तो two into three root three, तो आंसर इसका कितना हो जाएगा सिक्स रूट थ्री। तो डायरेक्टली आप यहाँ से शॉर्ट ट्रिक लगा करके डायरेक्टली कॉमन डिफरेंस आप यहाँ से निकाल सकते हैं।
चलिए कुछ और शॉर्ट ट्रिक की तरफ चलते हैं। ARITHMATIC PROGRESSION की ज़बरदस्त शॉर्ट ट्रिक देखिए। तो एक और शॉर्ट ट्रिक आप लिख लो, शॉर्ट ट्रिक यानी कि रिजल्ट। एक शॉर्ट ट्रिक लिख लो कि अगर किसी एपी का, ओके, एपी यानी ARITHMATIC PROGRESSION, हिंदी में समांतर श्रेणी, तो for an AP, for an AP, किसी एपी के लिए इफ एमथ टर्म, एम, एमवा जो टर्म है वो कितना है, वन अपॉन एन है। अगर एमवा टर्म जो है वन अपॉन एन है और अगर एनवा टर्म वन अपॉन एम है, ओके, तो बिना सॉल्व करे अगर आपको पूछ लिया जाए कि इस एपी का एम इंटू एनवा टर्म क्या होगा, आंसर कितना होगा, डायरेक्टली आँख मूंद करके आपको आंसर वन रख देना है, डायरेक्टली रिजल्ट बना लीजिए। एमथ टर्म अगर वन अपॉन एन है और nth term one upon M है, तो यहाँ पर जो कॉमन डिफरेंस आता है, सॉरी सॉरी कॉमन डिफरेंस नहीं, एम एंथ जो टर्म है वो कितना है, one upon, sorry M nth term जो आएगा वो कितना आएगा, वन आएगा। आओ भाई इस पर एक क्वेश्चन कर लें तो मज़ा आ जाए, है ना। क्वेश्चन करो तभी तो कॉन्फिडेंस आता है, तो क्यों ना भाई क्वेश्चन कर लिया जाए। आइए देखिए क्या क्वेश्चन है इस पर बनेगा। मान लीजिए आपके पास कोई एपी है और उस एपी का छठवां टर्म आपको दिया गया है वन अपॉन एट और उस एपी का आठवां टर्म आपको कितना दिया गया है वन अपॉन सिक्स। ये देखिए आपको उस एपी का सिक्स्थ टर्म दिया गया है, ओके, <clears throat> है ना, सिक्स्थ टर्म कितना दिया गया है आपको, देखिए वन अपॉन एट दिया गया है और एट्थ टर्म कितना दिया गया है वन अपॉन सिक्स। तो वही ट्रिक लग गई कि आपके पास एनवा एमवा टर्म क्या है, M upon N, one upon N, और एंथ टर्म क्या है वन अपॉन एम। तो बिना सॉल्व करे आपसे पूछा कि भाई टी फोर्टी एट टर्म क्या होगा, तो जरा मैच कर लो कि क्या ये एम इंटू एन की स्ट्रक्चर तो नहीं बन रही है। तो यहाँ पे एम कितना दे रहा था, सिक्स दे रहा था, यहाँ पे एन कितना दे रहा था, यहाँ पे एट दे रहा था। एम इंटू एन कर दोगे दोनों को तो कितना आएगा, फोर्टी एट आएगा, मतलब ये कितना है सिक्स इंटू एट है, इसका मतलब ये एम इंटू एन है। तो आंख मूंद करके आंसर इसका कितना टाइप करिए, आइए इसका आंसर होगा वन। तो जल्दी से नोट कर लो इस ज़बरदस्त ट्रिक को। चलिए देखिए इसके बाद अगला एक बहुत शानदार रिजल्ट नोट करिए, ये भी एपी के लिए है। अगर आपके पास कोई एपी दी गई है और एपी के किसी एपी के एम पदों का योग, ओके, एम टर्म्स तक का सम अपॉन एन टर्म्स तक का सम आपको आया है M square upon N square. कोई एपी है जिसके एम टर्म्स तक का सम कितना आया है M square upon N square, और आपको बताना है कि इस कंडीशन में इस एपी के एमवे पद और एंथ एनवे पद, एमथ टर्म और एंथ टर्म का रेशियो क्या होगा, what will be the ratio of the nth term upon nth term. तो इसको याद कर लीजिए, बहुत ही सिंपल है। आपके पास एम स्क्वायर है और आप, सॉरी, सम दिया गया है आपके पास में M square upon N square, और आप टर्म की ओर जा रहे हैं तो इसका जो रेशियो बनेगा टर्म का वो याद कर लीजिए two M minus one upon two N minus one. बिल्कुल सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं आपको। अगर आपको अगर आपको सम का रेशियो दिया गया है तो आप टर्म का रेशियो चुटकियों में निकाल सकते हैं। और इस पर एक क्वेश्चन हो जाए तो मज़ा आ जाए। ओके, यस, ये देखिए, अगर आपके पास में कोई एपी के एमथ टर्म का सम और एंथ टर्म तक का जो आपको सम दिया गया है वो दिया गया है, देख लीजिए मैं इसको लिख देता हूँ कि यदि मान लीजिए किसी एपी का फोर्थ टर्म, ओके, किसी एपी का फोर्थ टर्म जो है वहाँ तक का सम और थर्ड तक का सम आपको जो दिया गया है, कितना दिया गया है, M square upon N square, यानी कि sixteen by nine. Sixteen by nine है तो इसको तुरंत आप इसको किस रूप में देखेंगे, इसको आप देखेंगे four square upon three square. Okay, four square upon three square मतलब पता चल गया m की जगह कौन बैठा हुआ है, m की जगह पे फोर है और n की जगह पे कौन है, थ्री है। अब आपको निकालना है A four upon A three, A four upon A three. तो बिल्कुल मेहनत करने की जरूरत नहीं है, जो इसका आंसर आने वाला है वो कितना आएगा, टू एम माइनस वन, तो टू इंटू एम की जगह कितना है, four minus one upon two into N की जगह पे कितना है, थ्री माइनस वन, तो टू फोर ज़ा एट माइनस वन और टू थ्री ज़ा सिक्स माइनस वन, तो आंसर इसका आएगा सेवन अपॉन फाइव। तो इस पैटर्न को भी याद रखिए कि अगर S M upon S N, okay, M term का रेशियो और सॉरी एम टर्म का सम और एन टर्म का सम अगर M square upon N square आता है तो एमथ टर्म और एंथ टर्म का जो रेशियो आएगा वो कितना आएगा, वो two M minus one upon two N minus one आएगा। ठीक है, यस, तो ये बहुत ही बढ़िया शॉर्ट ट्रिक है, इसको आप नोट कर लीजिए। अगली शॉर्ट ट्रिक की ओर बढ़ते हैं। चलिए, अगली शॉर्ट ट्रिक मैंने एक बार पहले भी करा दी है और एक बार फिर से मैं कराऊंगा आपको यहाँ पे फिर के, क्योंकि रिकॉल कराना मेरी आदत है। ओके, आपको कहा गया है कि अगर किसी सीरीज़ के किसी एपी के, ये सारा कुछ एपी के लिए चल रहा है, अगर किसी एपी के एमथ टर्म का sum, sum of mth term आपको एन दिया गया है और सम ऑफ एंथ टर्म आपको एम दिया गया है। ओके, एम, एम पदों का योग आपको एन दिया गया है और एन पदों का योग आपको एम दिया गया है। Sum of M term is N and sum of N term is M. तो आपसे पूछा जाए कि यहाँ पर, ओके, आपको पूछा जाए यहाँ पर कि m प्लस एन पदों का योग क्या होगा, तो आपको m प्लस एन पदों का योग बताना है, एस एम प्लस एन। ठीक है, तो एस एम प्लस एन पदों का योग कितना होगा, minus of M plus N. इसको नोट कर लीजिए, S M plus N equal to minus of M plus N. Note कर लीजिए प्लीज़। एम, इसका जो एम प्लस एन टर्म्स का जो सम होगा that is equals to minus of M plus N. ठीक है, यस, तो क्या चल रहा है कि अगर m टर्म्स का तक का सम जो है n है और n टर्म्स तक का सम कितना है, m है, ओके, तो आपके पास जो सम होगा m प्लस एन टर्म्स का वो कितना होगा, minus of m plus n. आइए इसका एक एग्जाम्पल करा देता हूं मैं आपको। मान लीजिए आपके पास में कोई सीक्वेंस है जिसके पंद्रह टर्म्स तक का सम ट्वेंटी है, कितना है, ट्वेंटी है, पंद्रह टर्म्स तक का सम ट्वेंटी है और उस सीक्वेंस के ट्वेंटी टर्म्स तक का सम कितना है, फिफ्टीन है, ट्वेंटी टर्म्स तक का सम कितना है, फिफ्टीन है। तो आपके पास पूछा गया कि एस थर्टी फाइव कितना होगा, पैंतीस टर्म्स तक का सम बताइए, आंसर माइनस लगाइए और यहाँ लगा दीजिए ट्वेंटी प्लस फिफ्टीन, तो आंसर कितना होगा, S thirty five is equals to minus of thirty five. Okay, तो m प्लस एन टर्म्स का sum S of m plus n is equal to negative of m plus n, ठीक है ना, negative of m plus n. चलिए अभी एक और ट्रिक मैं यहाँ से आपको बता देता हूँ। अगर आपके पास में कोई एपी है और उस एपी में आपको दिया गया है कि एमवा टर्म एन है और एनवा टर्म एम है, okay, in an AP if mth term is n and nth term is m, आपको एमवा टर्म एन दिया गया है एंड एनथ टर्म आपको एम दिया गया है, तो आपसे पूछा गया है ए एम प्लस एन कितना होगा, आंख मूंद करके इसका आंसर आप कितना दे दीजिए, जीरो। ओके, इसका आंसर कितना दे दीजिए, जीरो। बिल्कुल सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। देखिए कैसे सॉल्व करते हैं इसको। अगर कोई क्वेश्चन देते, सॉल्व नहीं करूंगा मैं, कि एग्जाम्पल बताऊंगा। आपको कहा गया कि कोई एपी है जिसके सिक्स्थ टर्म इलेवन है और उस एपी का इलेवेंथ टर्म सिक्स है, आपसे बोला गया सेवनटीन्थ टर्म क्या होगा, आइडेंटिफाई करिए। देखिए क्या कर रहा है, ये एम और एन को ऐड कर रहा है, क्योंकि ग्यारह और छः कितना होता है, सत्रह होता है। तो ये एक्चुअली है क्या, ये सिक्स प्लस इलेवन है और अभी मैंने बताया आपको कि टी ये एम प्लस एन है और एम प्लस एन कितना होता है, जीरो होता है। क्यों होता है, क्योंकि A of M equal to N है और A of N equal to कितना है, एम है। तो एम प्लस एन टर्म्स का जो सम होता है वो कितना हुआ करता है, जीरो हुआ करता है। डन, नोट कर लीजिए इसको, बहुत बढ़िया ट्रिक। चलिए अगले ज़बरदस्त shorttricks की ओर चलिए। अगला shorttricks क्या है, अगली shorttricks है किसी ARITHMATIC PROGRESSION में अगर m, mth times of mवा टर्म इक्वल टू है एन टाइम्स ऑफ एनवा term, okay, m times of mth term is equal to n times of nth term है, तो आपसे बोला जाए कि यहाँ पर आप बताइए कि इस सीरीज़ का जो m प्लस एन टर्म क्या होगा, इस सीरीज़ का आपको कितना बताना है, इस सीरीज़ का m प्लस एन टर्म क्या होगा, तो इस सीरीज़ का जो m प्लस एन टर्म आएगा कितना आएगा, जीरो आएगा, ठीक है ना। कैसे, देखिए इसका एक एग्जाम्पल दे देता हूं मैं आपको। अगर आपसे कहा गया कि किसी सीरीज़ के पांचवें टर्म का पांच गुना, ओके, किसी एपी के, एपी के फाइव टर्म्स का five times equal to six times of six term, okay, और you can say seventh times of, फिलहाल तो मैं सिक्स की बात कर रहा हूँ। If fifth, Five times of the fifth term is equal to six times of the sixth term of an AP, then you want uh, to find 11th term. Okay, so what will be the 11th term? 11th term may be written as t 5 plus 6 it is, so a answer will be equal to 0. So अगर आपके पास में इस तरीके की स्ट्रक्चर बन रही है कि m times of the mth term is equals to n times of the nth term, then the value of the m plus nth term equals to 0. बिना सॉल्व करे आपको आंसर लिखना है। यहाँ पर m plus nth term का वैल्यू कितना होगा? ज़ीरो होगा। डन। चलिए देखिए दोस्तों, अगली जो प्रॉपर्टी है वो अर्थमेटिक मीन को लेकर के है। Okay, arithmetic mean, arithmetic mean को लेकर के है। अब मैं आपको अर्थमेटिक मीन के बारे में एक ज़बरदस्त प्रॉपर्टी आपको बता रहा हूँ, जिससे कि आपको अर्थमेटिक मीन में ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी निकालने के लिए। ओके, सो क्या प्रॉपर्टी होती है? मान लीजिए आपके पास में अर्थमेटिक मीन किसी नंबर कोई दिए गए हैं two four six eight, okay, and then ten है, देन ट्वेल्व है, इस तरीके से कोई नंबर दिए गए हैं। तो देखिए आपके पास क्या, यदि आपको सारे नंबर का अर्थमेटिक मीन निकालना है, ओके, सारे नंबर का अर्थमेटिक मीन आपको निकालना है, तो यदि आप निकालेंगे सभी नंबर का अर्थमेटिक मीन, तो देखिए आपके पास टोटल कितना सम आएगा, two plus four six plus six twelve, twelve plus eight, twelve plus eight twenty, twenty plus ten twenty two, and sorry twenty plus ten thirty and thirty plus twelve कितना हो गया फोर्टी टू अपॉन में टोटल नंबर, क्योंकि अर्थमेटिक मीन क्या होता है, sum of all the number divided by the total number of count जितने होते हैं, one two three four five six, तो ये आ गया अपने पास में। ओके, देखिए कितना आ गया, एट आ गया आपके पास में, तो मीन कितना आ गया है, एट आ चुका है। अब देखिए आपने इतनी मेहनत करी इसको मीन को निकालने का। अब इसका दूसरा तरीका ये है कि mean is equals to, mean is equals to मतलब टोटल का mean, okay, mean of the group, mean of the group, mean of group of number, mean of group, पूरे ग्रुप का जो मीन होगा that is equals to mean of any two equidistant number, मतलब बराबर दूरी पर कोई दो नंबर होंगे उनको आप ले लो। तो जैसे ये नंबर है और ये नंबर है, ओके, ये नंबर है और ये नंबर है। देखिए बस थोड़ा सॉरी यहाँ पे गलत हो गया है, छः आठ नहीं आएगा, सात आएगा ना, सेवन आएगा, मैंने गलती कर दी थी, सेवन आएगा, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू। तो चलिए वापस आते हैं। So mean of the group of the number equal to mean of the any two equidistant number. अब आपको करना क्या है, आपको मीन निकालना है ना, तो आप दे, देखिए दो नंबर शुरू के और एंड के ले लीजिए, बस उसका मीन निकाल दीजिए, ओके, वही आपका आंसर आएगा। कोई भी शुरू के एंड के मतलब इक्वल डिस्टेंस वाले, आप चाहो तो फोर और टेन ले लो, आप चाहो तो सिक्स और एट ले लो, बस ये याद रखना कि इक्वल डिस्टेंस होनी चाहिए, जितना शुरू से दूर उतना अंत से दूर। तो mean of the two equidistant number, so we are taking here two and twelve, So two plus twelve by two that is equal to fourteen by two equal to कितना? सेवन। अदरवाइज आप कौन सा नंबर ले सकते हैं? फोर एंड टेन ले सकते हैं। So four plus ten by two once again that is equal to fourteen by two equal to कितना हो गया? सेवन। तो एक प्रॉपर्टी और बन गई है, देखिए ध्यान से, कि आप अगर एंड और लास्ट मतलब इक्विडिस्टेंट टर्म को जोड़ेंगे तो आपका जो सम आएगा वो हमेशा क्या आएगा? कांस्टेंट आएगा। आपका जो सम आएगा वो हमेशा क्या आएगा? कांस्टेंट आएगा। मतलब वो सम हमेशा क्या आएगा? फिक्स आएगा। यदि आप उसको ऐड कर रहे हो, है ना, फर्स्ट एंड लास्ट नंबर को, तो मतलब इक्वल डिस्टेंस वाले नंबर को ऐड कर रहे हो कि तो हमेशा सेम रहेगा। किसमें सेम रहेगा? एपी में। तो आप लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो आप? देखो एपी में एक ट्रिक बना लो, इन एपी, इन एपी भाई पहला टर्म है ए वन, लास्ट वाला टर्म है कितना? A N. Okay, first term कितना है? ए वन, और लास्ट वाला टर्म कितना है? ए एन है। Okay, is equal to second term कितना होगा? ए टू, और वहां से सेकेंड लास्ट टर्म कितना होगा? A N minus one equal to A three, और यहाँ से थर्ड लास्ट टर्म कितना होगा? ए एन माइनस टू। और ये हमेशा क्या होते हैं? ये कांस्टेंट होते हैं। ओके, और आपने सीखा मेन प्रॉपर्टी कि अगर आपको एक दिए गए कॉम्बिनेशन का आपको मीन निकालना है तो mean of n numbers, okay, mean of n numbers equals to mean of any two equidistant number, mean of any two equidistant number. तो जो आपके पास दो इक्वल डिस्टेंस वाले नंबर हैं आप उनका मीन निकाल दीजिए तो वही सेम आंसर आपका आ जाएगा। तो ये प्रॉपर्टी मैंने आपको एपी में एक बताई। चलिए अगली ज़बरदस्त शॉर्ट ट्रिक की ओर चलते हैं। अगली शॉर्ट ट्रिक लिखिए। अगली शॉर्ट ट्रिक क्या है, अगली शॉर्ट ट्रिक को समझिए पहले। ये मान लीजिए आपके पास में एक कोई नंबर है ए, स्मॉल ए लो, और एक कोई नंबर है स्मॉल बी, और आपने इसके बीच में एन मीन इंसर्ट कराए हैं। कितने मीन इंसर्ट कराए हैं? N mean, A one, A two, A three, और आपको इन सभी मीन्स का क्या चाहिए? सम चाहिए है। तो ट्रिक बनाओ, sum of all means, all mean, जितने भी अर्थमेटिक मीन है उनका सबका सम चाहिए है। मतलब A one plus A two plus A three plus A four up to dot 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 dot, जितने भी हैं, कितने मीन आपने रखे हैं? एन मीन रखे हैं, आपको इसका सम चाहिए। देखिए इसकी ट्रिक नोट करो, इसकी ट्रिक होती है एन बाई टू, पहला नंबर ए और दूसरा नंबर बी, बस ये ट्रिक आप याद कर लो, N by two A plus B, ठीक है ना, N by two times of A plus B. इसको कैसे आप याद कर सकते हो? N multiply by A plus B by two, N multiply by A plus B by two. A plus B by two क्या होगा? अर्थमेटिक मीन, किनके किसके बीच के नंबर का? इन दोनों के बीच के नंबर का जो अर्थमेटिक मीन होगा उसका एन टाइम्स आप कर दो। सो आंसर कितना हो गया? N times of arithmetic mean, है ना, जो एंड के जो दो नंबर है उनका आप क्या कर दो? अर्थमेटिक मीन कर दो। तो डायरेक्टली आपको अगर कोई क्वेश्चन दिया गया है जैसे मान लीजिए मैं आपसे आपके कोई सामने कोई क्वेश्चन लिख देता हूँ, ओके, अब आपको अर्थमेटिक मीन निकालना, चलो मैं क्वेश्चन निकाल दूँ आपको, आपको सामने क्वेश्चन आठ है, सोलह है, है ना, आठ चौबीस हो गया, बत्तीस हो गया, चालीस हो गया, अड़तालीस हो गया, है ना, और कितना हो गया, छप्पन हो गया। ओके, आपको इन सब का क्या निकालना है, मीन निकालना है। इन सब का क्या निकालना आपको, मीन निकालना है। तो सॉरी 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 मीन नहीं निकालना, मीन तो मैंने निकालना आपको सिखा दिया था। चलो मीन की बात कर ली है तो मीन भी कैसे निकलेगा, this plus this upon two, मतलब eight plus fifty six by two, मतलब आंसर मीन इसका कितना आएगा, फिफ्टी सिक्स प्लस एट कितना हो गया, सिक्सटी, फिफ्टी सिक्स प्लस एट, भाई सिक्सटी नहीं होगा, छः आठ चौदह होता है ना, तो कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर, और sixty four by two equal to कितना आएगा थर्टी टू। तो इसका जो अर्थमेटिक मीन निकलेगा वो कितना निकलेगा, थर्टी टू निकलेगा। बट फिलहाल हम दूसरी प्रॉपर्टी पढ़ रहे थे, हम पढ़ रहे थे कि एट और सिक्सटी फिफ्टी सिक्स के बीच में ऑल मीन्स का कितने मीन रखे हैं आपने यहाँ पे, one two three four five. अगर आपने पाँच मीन इंसर्ट करे हैं तो इन पाँच मीन का आपको सम निकालना है। ओके, मतलब A one plus A two plus A three plus A four plus A five, इन सभी फाइव मीन्स का सम। तो फॉर्मूला क्या होता है, N by two A plus L, N by two A plus L, है ना, N by two A plus L, A plus L मतलब ए प्लस बी लिखो इसको actually, N by two A plus B. तो आपके पास में एन कितना है, अपने पास में मीन कितने, one two three four five, तो फाइव बाई टू और multiply by A plus B मतलब eight plus fifty six, eight plus fifty six, ये कर लीजिए आपके पास में इसका आंसर आ जाएगा। ओके, तो क्या सीखा हम लोगों ने, हमने सीख लिया कि जो sum of an arithmetic mean between the two numbers, okay, हमारे पास दो नंबर आपके पास में है, एक ए है और बी है, इसके बीच में जितने भी अर्थमेटिक मीन आपके पास आ रहे हैं, आप इसका सम निकालना चाहते हैं तो sum of N A M arithmetic means equals to कितना होगा, N by two A plus B, N by two A plus B, या कह सकते हो N multiply by A plus B by two, N multiply by A plus B by two. Done, note करिए इसको। और चलिए एपी की एक और प्रॉपर्टी मैं आपको रिकॉल करा देता हूँ लास्ट क्लास में कि अगर आपके पास एपी का पी एथ टर्म क्यू है और आपके पास में एपी का क्यू एथ टर्म पी है तो जो आरथ टर्म होगा वो कितना होता है, एपी का वो आरथ टर्म होता है P plus Q minus R. ये भी एक बहुत काम का रिजल्ट है जो आपको बहुत टाइम बचाएगा। कैसे लगाते हो देख लो, मान लो आपके पास क्वेश्चन में दिया गया है कि एपी का थर्टीन टर्म आपको दिया गया है कितना, ट्वेल्व, ओके, और एपी का ट्वेल्व टर्म आपको कितना दिया गया है, थर्टीन, और आपको बोला है कि एपी का जो है आप इस सीरीज का आठवां टर्म फाइंड करो। कितना टर्म फाइंड करो, आठवां टर्म। तो क्या मैंने बताया, देखिए ये पीवा टर्म क्यू आ रहा है, है ना, देखिए क्या ट्रिक लग रही है, पी एथ टर्म क्यू है और क्यू एथ टर्म कितना है, पी है, तो एक तो बन गया पी और एक बन गया क्यू, ये बन गया आर। तो जो आरथ टर्म आएगा, आरथ टर्म क्या होगा, P plus Q minus R, मतलब twelve plus thirteen minus R. So answer R की जगह कौन खेल रहा है यहाँ पे? एट खेल रहा है। So twelve plus thirteen that is equal to twenty five minus eight. Okay, so twenty five में से एट माइनस कर दो भाई, तो ट्वेंटी फाइव में से एट माइनस कर दोगे तो ये पंद्रह बन जाएगा। पंद्रह में से आठ गए सात, ये एक बन गया, दो में से एक गए एक गया, तो आंसर कितना आ गया? सेवनटीन आ गया। चुटकी बजाते आपको आंसर आ जाएंगे इन shorttricks का इस्तेमाल करने से, ठीक है ना। तो एक क्या सीखा है आपने कि अगर किसी एपी का पीएथ टर्म क्यू हो, ओके, और क्यूएथ टर्म पी हो, बस इस पे थोड़ा ध्यान रखिए। और आपसे बोला गया है कोई भी नंबर का टर्म आरथ नंबर का टर्म, तो शॉर्ट ट्रिक क्या लगेगी? P plus Q minus R से आप आर की पोजीशन पे बैठा हुआ टर्म का पता लगा सकते हो। डन। चलिए अगली शॉर्ट ट्रिक लिखिए। एक बार जो मैं एक बार और आपको करवा चुका हूँ, क्या शॉर्ट ट्रिक है देखिए। ये शॉर्ट ट्रिक कहती है if S P equal to S of Q, मतलब पी टर्म्स तक का सम जो है वो क्यू टर्म्स तक के सम के इक्वल है। ओके, अगर S P equal to S Q है तो आपको बताना है कि एस पी प्लस क्यू कितना होगा, तो आंसर कितना आ जाएगा? जीरो हो जाएगा। देख लीजिए यदि क्वेश्चन में बात की जाए तो अगर आपके पास सीरीज है ए पी और ए पी में कहा गया कि ट्वेंटी टर्म तक का सम जो है वो फोर्टी टर्म्स तक के सम के इक्वल है। ओके, ट्वेंटी टर्म्स तक का सम फोर्टी टर्म्स तक के सम के इक्वल है और आपसे एस सिक्सटी मांगा है। ओके, एस आपसे क्या मांगा है? सिक्सटी मांगा है, तो आंख मूंद करके आप रख दीजिए कितना? जीरो रख दीजिए। आपने इसको पढ़ा भी होगा अपने एलेवेंथ क्लास में। If S of M equal to S of N, then आपसे S of M plus N की वैल्यू जीरो मिलती थी। ये वही ट्रिक है कि S of M plus N equal to कितना हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। और देखिए इसके पहले जो हमने ट्रिक पढ़ी है वो उसमें कंफ्यूज मत होइएगा। जो दूसरी ट्रिक मैंने आपको आज बताई थी वो क्या थी? If M times of S M, okay, जो तीस दूसरी ट्रिक हमने आपको बताई थी, सॉरी वो ये नहीं थी, वो ये थी एस एम, अगर एम टर्म्स तक का सम कितना है? एन है, ओके, और एन टर्म्स तक का सम कितना है? एम है। If S of N equal to M and S of M equal to कितना है? एम दिया है, एस एम एन के इक्वल है और एस एन एम के इक्वल है, तो आपसे पूछा गया था कि एस एम प्लस एन कितना होगा, एस एम प्लस एन कितना होगा। ओके, इसको तो इसकी आंसर कितना होगा? Is equal to minus of M plus N. ये जो होगा आपके पास में कितना हो जाएगा? Minus of M plus N, ठीक है ना। देखिए इससे ये भी आपकी ट्रिक एक्चुअली छोटी वाली जो भी मैंने इसके पहले बताई है वो बन सकती है। देखो अभी आपने कहा कि एस एम और एस एन इक्वल हैं, मतलब इनकी दोनों की वैल्यू अगर आप के ले सकते ले लेते हो ना, इसकी दोनों की वैल्यू आप जो है के ले लेते हैं आप। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, क्या यहाँ से ट्रिक बनेगी क्या? S of M equal to N and S of N equal to M. नहीं नहीं, यहाँ से कोई ट्रिक नहीं बन रही है। तो बस आप ये रिजल्ट याद रखिए कि if S of N equal to M है और S of N equal to M है, तो आपके पास S of M plus N कितना होगा? That is equal to minus of M plus N. तो ये आज के रहे बहुत ही शानदार रिजल्ट जो कि एपी से रिलेटेड है, इनको तैयार करिए। Thank you so much.